नवस्कार दोस्तों, अपना देश चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तों वैसे तो कोई भी वृत किसी ने किसी उदेश्री के लिए, किसी ने किसी फल की इच्छा के लिए किया जाता है लेकिन एकादर्शी का व्रत ऐसा व्रत है जो संसार के सभी सुखों और सभी मनुरत को पूर्ण करने वाला है इन एकादर्शियों में वेशाक मास के कृष्ण पक्ष की एकादर्शी वरूतिनी एकादर्शी कहलाती है और इस दिन भगवान मदु सुधन की पूजा की जाती है ये इस लोग और परलोग में भी सोभाग्य प्रदान करने वाली है रजीवन की सभी सुखों को प्रदान करने वाली है वरुथिनी एकादसी सबको भोग और मौक्ष प्रदान करने वाली है वरुथिनी के वरत से मनुशे 10,000 वर्षों की तपश्टा का फल प्राप्त कर लेता है किन्तु इस वरत को करने वाले व्यक्ति को कुछ नियमों का पालन करना बहुत आवशक है इस व्रत को करने वाले वैशनों को दश्मी के दिन कांसे के पात्र, उड़र, मसूर, चना, शाक, शहद, दूसरे का अन्न, दो बार भोजन तथा स्त्री संग इन दस बातों को त्याग देना चाहिए और एकादसी को जुआ खेलना, सोना, पान खाना, दांतुन करना, दूसरे की निंदा, चुगली, चोरी, हिंसा, रती, क्रोध तथा जूट बोलना इन 11 बातों का परित्याग कर देना चाहिए इस प्रकार सहियम पूर्वक वरुथिनी एकादसी करवत करने सी तथा एकादसी की रात्री में जागरन करके भगवान मदु सुदन का पूजन करने सी व्यक्ति सब पापों से मुक्त होकर परमगती को प्राप्त होता है असाथ ही जीवन की सभी सुख सुईधाएं और एश्वर की प्राप्ति भी होती है इस व्यक्ति के महात्मे को पढ़ने अथ्वा सुनने से एक हजार गौदान का फल प्राप्त होता है वरुतिनी एकादर्शी के दिन वरुतिनी एकादर्शी के व्रत्री कता अवर्श्य सुननी चाहिए जिस व्रत्री के घर पर विष्णू की कृपा होती है उस घर को मा लक्ष्मी कभी भी छोड़ कर नहीं चाती अर्थात वहां माल लक्ष्मी सदा सदा के लिए वास करने लगती है तो दोस्तों आप भी एकादर्शी के दिन एकादर्शी के नियमों का पालन करें और भगवान विश्नु की कृपापा पाएं उमीद दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और इस व्रत की कथा सुनने के लिए आप डिस्कृशन में दिये वे लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे शेर करना ना भूले और इस तरह की अन्य जानकारियों को जानने और सुनने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाद